Dream edu point, develop a passion for learning. Hello everyone, good morning, नमस्कार, सुप्रभात। तो स्वागत है आपका ड्रीम एजुकेशन पॉइंट में। बात करते हैं हम daily current affair की। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, बैंक बोर्ड ब्यूरो ने किस बैंक के अध्यक्ष पद के लिए दिनेश कुमार खारा के नाम की सिफारिश की है? तो एसबीआई बैंक के अध्यक्ष पद के लिए दिनेश कुमार खारा के नाम की सिफारिश की है, जो दिनेश कुमार खारा उन्नीस सौ चौरासी में प्रोफेशनरी ऑफिसर के रूप में एसबीआई में शामिल हुए थे। तो हम बात करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की। रक्षा मंत्रालय किस स्थान पर तीन से पाँच फरवरी तीन से पाँच फरवरी 2020 को एरो इंडिया की मेज़बानी करेगा? बेंगलुरु, दिल्ली, हैदराबाद, कलकत्ता। जो इसका राइट आंसर है वो है बेंगलुरु। अब जो ये एशिया की इसे सबसे बड़ी एरो प्रदर्शनी माना जाता है, जो कि रक्षा मंत्रालय तीन से पाँच फरवरी 2020 को एरो इंडिया की मेज़बानी करेगा। तो हम बात करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की। शंघाई सहयोग संगठन एससीओ के रक्षा मंत्रियों की बैठक किस देश में चार सितंबर से पाँच सितंबर तक आयोजित होगी? भारत, चीन, मास्को, अमेरिका। तो मास्को के अंदर ये चार से पाँच सितंबर तक आयोजित होगी। एससीओ के बारे में बता दें, जो कि पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था, उसके अंदर विस्तार से बताया, जिन्होंने नहीं देखा वो पिछली वीडियो देख सकते हैं। हम बात करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में सिंगापुर ने किस सरकार के साथ राज्य में कौशल विश्वविद्यालय स्थापित करने हेतु समझौता किया है? तो उसका जो राइट आंसर है वो है असम। अब जो असम के अंदर ये यूनिवर्सिटी की स्थापना 900 करोड़ रुपए की लागत से की जाएगी। तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किस राज्य सरकार ने प्रतीक्षा प्रथम समुद्री एम्बुलेंस का गठन किया है? दिल्ली, केरल, बिहार, आंध्र प्रदेश। जो इसका राइट आंसर है वो है केरल। केरल में प्रथम समुद्री एम्बुलेंस का गठन किया गया है। तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस शहर में प्लास्टिक अपशिष्ट निपटान सुविधा का उद्घाटन किया गया है? कर्नाटक, कोची, हैदराबाद, दिल्ली। जो इसका राइट आंसर है वो है कोची। कोची के अंदर प्लास्टिक अपशिष्ट निपटान सुविधा का उद्घाटन किया गया है। और अब हम चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर देना। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, औसत मजदूरी की वैश्विक रैंकिंग 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? भारत बहत्तरवें स्थान पर रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस रैंकिंग में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है और लक्जमबर्ग दूसरे स्थान पर रहा है। इसी के साथ में अमेरिका तीसरे स्थान पर रहा है और भारत का जो स्थान वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, बहत्तरवां स्थान है। अब हम बात करते हैं जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस 2020 के अवसर पर किसने पुरस्कार राशि में वृद्धि की घोषणा की है? तो बता दें किरेन रिजिजू ने जो पुरस्कार राशि में वृद्धि की घोषणा की है। आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं, जो किरेन रिजिजू है वो केंद्रीय युवा मामलों और खेल मंत्री हैं, जिन्होंने पुरस्कार राशि में वृद्धि की घोषणा की है। अब राजीव गांधी खेल पुरस्कार जो रत्न है उस पुरस्कार राशि को साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ाकर 25 लाख रुपए कर दिया गया है। इसी के साथ में अर्जुन पुरस्कार में जो राशि की है बढ़ोतरी 5 लाख रुपए से 15 लाख रुपए कर दिए गए हैं। और साथ में द्रोणाचार्य लाइफ टाइम जो पुरस्कार है उसमें 5 लाख रुपए से बढ़ाकर 15 लाख रुपए कर दिए गए हैं। और द्रोणाचार्य नियमित पुरस्कार राशि को 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दिए हैं। और साथ ही ध्यानचंद पुरस्कार राशि को 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दिए गए हैं। अगर आपको आज की ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you. हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमारे वीडियो देखने के लिए आपके अपने चैनल ड्रीम एज्यू पॉइंट को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना नहीं भूलें ताकि आपके पास में हर वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके। इसके अलावा आप हमें अन्य social apps, Telegram, Facebook, Instagram पर भी फॉलो करें।